देखो, आज के इस वीडियो में हम सिंपली डिस्कस करने वाले हैं Supreme Court के उस डिसीजन के बारे में जिसके वजह से आपको Higher Pension का बेनिफिट मिल सकता है। अगर आपका पीएफ का पैसा कटता है तो आज की वीडियो आपके काफी काम की हो सकती है, क्योंकि यहां पे Supreme Court का ऑर्डर आया था आज से दो तीन महीने पहले कि भाई किन लोगों को ज्यादा पेंशन मिलेगा, यानी कि जिन लोगों को पेंशन सिर्फ दो तीन हजार रुपए मिलने वाला था उनको अब बारह से पंद्रह हजार रुपए तक का पेंशन मिल सकता है। और यहाँ पे epfo ने भी इसके ऊपर सर्कुलर जारी किया है कि कौन लोग Higher Pension के लिए एलिजिबल है। और यहाँ पे मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपके रिटायरमेंट के बाद में आपको कितना पेंशन मिलेगा, इसका कैलकुलेशन किस तरीके से होगा, Higher Pension के अंदर आपको कितना बेनिफिट मिलेगा, इसके पहले क्या बेनिफिट मिलता था, और यहाँ पे Higher Pension के लिए अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है वो है तीन मार्च दो हज़ार तेईस, यानी कि आपके पास में लेस देन फिफ्टीन डेज का समय है Higher Pension के लिए अप्लाई करने के लिए। तो क्या है पूरा मामला, कौन से लोग Higher Pension के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सारे चीज को मैं आपको एकदम सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। वीडियो पूरा खत्म होने के बाद में डेफिनेटली आपको सारा जो मतलब कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले आपको एकदम बेसिक से मैं आपको जीरो से लेकर चलता हूं ताकि आपको पूरी जो स्टोरी है वो बिल्कुल आसानी से समझ में आ सके। तो यहां पे देखो, Higher Pension के लिए कौन से एम्प्लॉय एलिजिबल है, तो यहां पे ऐसे एम्प्लॉय जो एक सितंबर दो हज़ार चौदह से पहले जॉब वगैरह करते थे और उनका पीएफ का पैसा कटता था, यानी कि आप एक ऐसे एम्प्लॉय हो जो एक सितंबर दो हज़ार चौदह से पहले epfo के मेंबर हो, यानी कि अगर आप एक ऐसे एम्प्लॉय हो जो एक सितंबर दो हज़ार चौदह के बाद में काम पे लगे हो तो आपको Higher Pension का बेनिफिट नहीं मिलेगा। Higher Pension का बेनिफिट किसको मिलेगा? ऐसे एम्प्लॉय जो एक सितंबर दो हज़ार चौदह से पहले काम पे लगे हैं और उनका पीएफ वगैरह का पैसा कटता था। अब यहां पे आपके दिमाग में आएगा क्वेश्चन कि आखिरकार एक सितंबर दो हज़ार चौदह के पहले पीएफ का क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है और एक सितंबर दो हज़ार चौदह के बाद में पीएफ का क्या रूल्स एंड रेगुलेशन था। तो यहां पे देखो, सिंपल सी बात यह बोली गई थी कि भाई अगर आप एक ऐसे एम्प्लॉय हो जो एक सितंबर दो हज़ार चौदह से पहले जॉब पे लगे हो, आपका पीएफ का पैसा कटता है, तो यहां पे सिंपली यह कहा गया था कि अगर आपका सैलरी साढ़े छह हजार रुपया या तो उससे कम होगा तो उस केसेस में आपको provident fund, employee provident fund को ज्वाइन करना कंपलसरी है। और अगर आपका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए से ज्यादा होगा तो उस केसेस में आपको प्रोविडेंट फंड को ज्वाइन करना ऑप्शनल है। लेकिन फिर भी जो एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय है, भले उनका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए से ज्यादा होता था, फिर भी वो प्रोविडेंट फंड को ज्वाइन करते थे ताकि जब उनके एम्प्लॉय अपने जॉब से रिटायर्ड हो जाए तो उनको हर महीने पेंशन का फायदा हो और उनको एक साथ में भी पैसा मिले। और यहाँ पे जो लिमिट है वो एक सितंबर दो हज़ार चौदह के बाद में ये, ये जो आपको लिमिट दे रहा है साढ़े छह हजार रुपए का, उसको बढ़ा के कर दिया है पंद्रह हजार रुपए। यानी कि अगर आप एक ऐसे एम्प्लॉय हो एक सितंबर दो हज़ार चौदह के बाद में जिनका सैलरी पंद्रह हजार रुपए या तो उससे कम है, तो उनको पीएफ का पैसा कटवाना पड़ेगा, और जिनका सैलरी पंद्रह हजार रुपए से ज्यादा है उनके लिए पीएफ में आना ऑप्शनल है, लेकिन फिर भी वो एम्प्लॉय और एम्प्लॉय दो, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय मिलकर दोनों चाहते हैं कि भाई पीएफ का पैसा कटे ताकि रिटायरमेंट के टाइम पे उनको बेनिफिट मिल सके। तो ऑन ऑन एवरेज आप ये कह सकते हो कि भाई कोई भी एम्प्लॉय हो वो चाहता है कि उसकी कंपनी उसका पीएफ का पैसा कटे ताकि जब वो एम्प्लॉय रिटायर्ड हो तो उसको पेंशन का बेनिफिट दिया जाएगा। तो मेरे हिसाब से ये चीज आपको क्लियर हो गया रहेगा। अब यहां पे देखो 1 सितंबर 2014 के पहले का रूल्स ये था कि भाई साहब अगर आपका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए तक है, उससे कम है, तो आपको पीएफ कटवाना पड़ेगा। कितना कटवाना पड़ेगा सर? तो यहां पे जो भी एम्प्लॉय का सैलरी है उसका 12% एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करेगा और उसका 12% जो है वो एम्प्लॉय भी कंट्रीब्यूशन करेगा। और यहां पे जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होगा वो पूरा का पूरा एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में जाएगा। और यहां पे जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन होगा उसका दो हिस्सा होगा। पहला हिस्सा जाएगा एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में 3.67% का और दूसरा हिस्सा जाएगा एम्प्लॉय पेंशन स्कीम में 8.33% का। अब यहां पे employee pension, employee provident fund EPF में जो आपका पैसा कंट्रीब्यूशन होके जा रहा है उसका क्या फायदा होगा? तो जब आप अपने जॉब से रिटायर्ड होंगे तो आपको लमसम में एक साथ में पैसा मिलेगा जिसको आप एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड कहेंगे। और आपके रिटायरमेंट के बाद में जब आप रिटायर्ड हो जाएंगे तो आपको हर महीने पेंशन का पैसा मिलेगा, उसको आप EPS एम्प्लॉय पेंशन स्कीम कहेंगे। तो मेरे हिसाब से ये चीज भी आपको क्लियर हो गया रहेगा। अब यहां पे देखो जो जिन एम्प्लॉय का सैलरी साढ़े छह हजार रुपया तो उससे कम था उनको Higher Pension का बेनिफिट नहीं मिलेगा, उनके लिए तो कोई टेंशन ही नहीं है। टेंशन उन लोगों के लिए है कि वो एम्प्लॉय जिनका सैलरी 1 सितंबर 2014 के पहले epfo के मेंबर थे, उनका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए से ज्यादा था, टेंशन उनके लिए। उनके लिए क्या टेंशन है? तो यहाँ पे भी मैंने आपको बताया कि भाई जो भी आपका सैलरी है उसका 12% आप कंट्रीब्यूशन करोगे, 12% आपकी कंपनी कंट्रीब्यूशन करेगी। तो यहाँ पे जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होगा वो तो सिंपली EPF के अंदर चले जाएगा 12% का, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है ना, वहां पे भी बोला है कि भाई 3.67% EPF में जाएगा और बाकी का 8.33% एम्प्लॉय पेंशन स्कीम में जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक जो बात लिखी है ना, मैक्सिमम सैलरी साढ़े छह हजार रुपया, सारा पंचायत यहीं पे है। क्या है इसका मतलब? मैं आपको सिंपली एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं। तो मान लो आप एक ऐसे एम्प्लॉय हो, आप 1 सितंबर 2014 से पहले जॉब कर रहे हो, आप epfo के मेंबर है एंड आपका जो हर महीने का सैलरी है वो है दस हजार रुपए का, यानी कि दस हजार रुपए का बारह परसेंट बारह सौ रुपए आप एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूशन करोगे और बारह सौ रुपए आपका जो एम्प्लॉयर है वो कंट्रीब्यूशन करेगा। लेकिन आपके एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन है उसका बाइफर्केशन कैसे होगा? तो यहां पे बोला है कि भाई साहब जो दस हजार रुपया है ना उसका 3.67% एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में जाएगा, यानी कि दस हजार का 3.67% कितना हुआ, तो वो हो गया 367 रुपीस। उसके अलावा यहां पे ये बोला है कि जो भी आपका सैलरी है उसका 8.33% एम्प्लॉय पेंशन स्कीम में जाएगा, लेकिन इसके लिए आपके सैलरी को साढ़े छह हजार रुपया ही माना जाएगा, यानी कि अलग भले ही आपका सैलरी दस हजार रुपया है लेकिन एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के कैलकुलेशन के लिए आपके सैलरी को साढ़े छह हजार रुपया माना जाएगा और साढ़े छह हजार का eight point three three percent ही एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर जाएगा। तो साढ़े छह हजार का eight point three three percent कितना हुआ, तो वो हो गया आपका फाइव फोर्टी टू रुपीज। और यहां पे आपका एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन कितना था, बारह सौ रुपए का आपका एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन था, जिसके अंदर थ्री सिक्सटी सेवन रुपीज यहां पे चले गया और फाइव फोर्टी टू रुपीज यहां पे चले गया। तो अगर मैं बारह सौ में से फाइव फोर्टी टू और थ्री सिक्सटी सेवन को माइनस कर दूंगा तो बैलेंस बचेगा टू नाइंटी वन रुपीज। तो ये भी आपका एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के अंदर ही जाएगा। यानी कि कुल मिला के मतलब यह है कि भले ही आपका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए से कितना भी हो, एक लाख हो, दो लाख हो, पचास लाख हो, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के कैलकुलेशंस के लिए आपके सैलरी को साढ़े छह हजार माना जाएगा और उसका eight point three three percent maximum आपका EPS के अंदर फाइव फोर्टी टू रुपीज ही जाएगा और बाकी का जो आपके एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन होगा वो सिंपली एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में चले जाएगा। जिससे होगा ये कि जब आप रिटायर्ड होगे तो आपको एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के अंदर बहुत ज्यादा पैसा एक साथ मिलेगा, लेकिन यहां पे आपको एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर जो हर महीने पेंशन मिलेगा वो पेंशन बहुत कम मिलेगा। ये चीज तो सब लोगों को पता था, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इसके अंदर भी एक रूल्स के अंदर चेंजेस किया गया था कि भाई साहब देखो, अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि सर आखिरकार साढ़े छह हजार रुपए का ही eight point three three percent हमें अपने एम्प्लॉय पेंशन स्कीम में कटवा के हमें कम पेंशन क्यों चाहिए, हमें तो चाहिए ज्यादा पेंशन। तो अगर आपको ज्यादा पेंशन चाहिए तो आपको एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर ज्यादा पैसा कंट्रीब्यूशन करना पड़ेगा। तो क्या सरकार ने इस बात को अलाउड किया था क्या? तो यहां पे गवर्नमेंट ने दो हज़ार चौदह से पहले अलाउड किया था। गवर्नमेंट का कहना यह था कि भाई अगर आप एक ऐसे एम्प्लॉय बिफोर दो हज़ार चौदह और आप चाहते हो कि आपका जो भी एक्चुअल सैलरी है उसका 8.33% अगर आप EPS के अंदर कंट्रीब्यूशन करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, लेकिन इसके लिए आप और आपकी जो कंपनी है यानी कि एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर को ज्वाइंट एप्लीकेशन देना होगा। उस केसेस में जो भी एम्प्लॉय का एक्चुअल सैलरी होगा उसका 8.33% जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करेगा वो एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर जाएगा। यानी कि अगर मैं वापस से एग्जांपल को रिपीट करूं, थोड़ा ध्यान से समझना कि अगर मेरी सैलरी दस हजार रुपया होगा, अगर मेरा और मेरे कंपनी ने भाई सरकार को बोला कि हाँ भाई साहब ये मेरा जो एम्प्लॉय वो एक्चुअल सैलरी पे पीएफ EPF के EPS के अंदर एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर पैसा कटवाना चाहता है, तो यहां पे साढ़े छह हजार का लिमिट हट जाएगा और मैं दस हजार का eight point three three percent यानी कि एट थर्टी थ्री रुपीज का एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर कंट्रीब्यूशन करूंगा और जब मैं रिटायर्ड होऊंगा तो मुझे ज्यादा पेंशन मिलेगा। अब आप जिस और इसको आप ड्यूअल ऑप्शन भी कह सकते हैं, यानी कि सरकार ने दो हज़ार चौदह के पहले एम्प्लॉय के लिए दो ऑप्शन दिए थे कि भाई आप चाहे तो साढ़े छह हजार का eight point three three percent EPS के अंदर कटवा सकते हो, या तो अगर आपका सैलरी ज्यादा है और आप एक्चुअल सैलरी पे EPS के अंदर पैसा कटवाना चाहते हैं ताकि आपको ज्यादा पेंशन मिले तो आपको देना पड़ेगा एप्लीकेशन, और उस केसेस में भी आप एक्चुअल सैलरी पे एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर पैसा कंट्रीब्यूशन करके Higher Pension का बेनिफिट ले सकते हो। इसको ड्यूअल ऑप्शन कहा गया था। अब यहां पे आपके दिमाग में मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा डाउट वगैरह आ गया होगा, फिर भी मैं इसको रिजॉल्व करने की कोशिश करता हूं। आप अब ये सोचते होंगे कि सर साढ़े छह हजार का eight point three three percent कटवाऊं या तो दस हजार या तो मेरा जो भी एक लाख सैलरी है उसका eight point three three percent कटवाऊं, आखिरकार इसका फायदा क्या होगा, कितना मुझे Higher Pension मिल सकता है। तो इस चीज को आप एक एग्जाम्पल के थ्रू समझो। मान लो देखो एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर जो पेंशन को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है वो सिंपल ये है कि आपका पांच साल का जो भी एवरेज सैलरी है वो, उसको डिवाइड कर दिया जाए कि आपने कितने साल काम किया, डिवाइड बाय 70 कर देंगे तो ये एम्प्लॉय पेंशन स्कीम को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है। तो मान के चलते हैं कि पिछले पांच साल में आपका जो मतलब आप 2014 के पहले के एम्प्लॉय है और आपका पिछले पांच साल का जो एवरेज सैलरी है उसको मैं मान के चलता हूं पच्चीस हजार रुपया है और यहां पे आपने तीस साल तक जॉब किया है। और यहां पे रूल्स ये भी है कि अगर आप बीस साल से ज्यादा काम करोगे ना उसको उसके ऊपर आपको दो साल का बोनस मिलेगा, यानी कि आपको बाईस साल माना जाएगा। अगर आपने तीस साल काम किया तो उसको बत्तीस साल माना जाएगा। और यहाँ पे यानी कि आपको अगर दो साल का बोनस मिल रहा है तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा पेंशन मिलेगा। और यहाँ पे एक बात और क्या गया है कि जो आपका number of year of service होगा ना वो मैक्सिमम थर्टी फाइव ईयर ही हो सकता है। यानी कि मान लो अगर आपने थर्टी सेवन ईयर काम किया है तो यहाँ पे थर्टी सेवन ईयर आप फॉर्मूला में नहीं लिख सकते, आपको सिंपली थर्टी फाइव ईयर लिखना पड़ेगा। और अगर आपने थर्टी थ्री ईयर काम किया है तो आपने बीस साल से ज्यादा काम किया तो आपको दो साल का बोनस मिलेगा, यानी कि उस केसेस में आप थर्टी फाइव यहाँ पे number of year service service के यहाँ पे आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पे अपने एग्जाम्पल को सिंपल से समझो कि भाई किसी बंदे का पांच साल का एवरेज सैलरी पच्चीस हजार रुपए का है और उसने तीस साल तक जॉब किया है तो उसको कितना पेंशन मिलेगा। तो यहाँ पे देखो उसके पास में दो ऑप्शन थे। पहला ऑप्शन ये था कि भाई आपका सैलरी कुछ भी हो, आपका सैलरी भले पच्चीस हजार रुपया है लेकिन आपका एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर साढ़े छह हजार का eight point three three percent ही जाएगा। तो अगर उस बंदे को मान लो इस बात के बारे में पता नहीं था कि यार सरकार ने बोला है कि अगर मेरा कंपनी और मैं मिलके मतलब एप्लीकेशन देंगे ना तो हमको मतलब Higher Pension यहाँ पे मेरा जो एक्चुअल सैलरी होगा उसका एट पॉइंट थ्री थ्री परसेंट भी कर सकता है। इस बात के बारे में मान लो उस एम्प्लॉय को नहीं पता था, उस एम्प्लॉय को और उसके कंपनी को सिर्फ यही पता था कि भाई साहब जो भी अब मेरे एम्प्लॉय का सैलरी होगा उसमें अंदर जो एम्प्लॉय पेंशन स्कीम में पैसा जाएगा वो सिर्फ साढ़े छह हजार का एट पॉइंट थ्री थ्री परसेंट ही जाएगा। तो उस केसेस में क्या होगा, तो यहां पे जो आपका पेंशनेबल सैलरी होगा उसको साढ़े छह हजार रुपए ही माना जाएगा। फॉर्मूले के अंदर जो आपका फाइव ईयर का एवरेज बेसिक सैलरी होगा उसको साढ़े छह हजार मानेंगे, इंटू डिवाइड कर देंगे कि आपने तीस साल काम किया प्लस दो ईयर का बोनस इंटू थर्टी टू कर देंगे और डिवाइड बाय कर देंगे सत्तर, और आपका जो हर महीने का पेंशन मिलेगा आपके रिटायरमेंट के बाद में वो बनेगा टू नाइन सेवन वन का। यानी कि भाई आपको पता नहीं था कि भाई साहब आप अपने एक्चुअल सैलरी का जो eight point three three percent है वो पेंशन स्कीम में डाल सकते हो। आपको सिंपली ये पता था कि यार यहाँ पे तो रूल्स ये कि साढ़े छह हजार का एट पॉइंट थ्री थ्री परसेंट, तो अगर आप साढ़े छह हजार का eight point three three percent contribution करते हो, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, तो उस केसेस में यहाँ पे जो आपका सैलरी है उसको साढ़े छह हजार इंटू बत्तीस डिवाइड सत्तर कर देंगे तो ये नॉर्मल पेंशन आपको मिलेगा। लेकिन मान लो मान लो मान लो कि अगर आपके कंपनी एंड आपको पता था कि यार अगर मैं एक्चुअल सैलरी का eight point three three percent employee pension scheme में डालूंगा ना तो मुझे Higher Pension मिलेगा। Higher Pension किस तरीके से, तो यहां पे आप ये मान लो आपका सैलरी है पच्चीस हजार रुपया और आप इसका eight point three three percent employee pension scheme में कंट्रीब्यूशन कर रहे हो, तो उस केसेस में आपका पेंशन कैसे बनेगा, तो यहां पे आपका पांच साल का जो भी एवरेज सैलरी होगा वो इंटू थर्टी टू, आपने बत्तीस साल काम किया, दो साल का बोनस डिवाइड बाय सत्तर कर देंगे तो यहां पे आपको ग्यारह हजार फोर ट्वेंटी रुपीज का पेंशन मिलेगा। तो कहां पे आपको दो तीन हजार का पेंशन मिलने वाला था और यहां पे आपको साढ़े ग्यारह हजार रुपए का पेंशन मिल सकता है। पूरा बात किस पे डिपेंड करता है कि आपका सैलरी क्या है और आप किस अमाउंट पे EPS के अंदर पैसा कंट्रीब्यूशन कर रहे हो। देखो, अगर आपका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए के अंदर है तब तो आपको Higher Pension नहीं मिल सकता। अगर आपका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए के ऊपर है तो अगर आपका सैलरी जो आपका एक्चुअल सैलरी मान लो एक लाख रुपया, पच्चीस हजार रुपया, दस हजार रुपया, तो अगर आप उसका 8.33% का कंट्रीब्यूशन करोगे तो डेफिनेटली आपको Higher Pension मिलेगा। लेकिन भले ही आपका सैलरी ज्यादा है लेकिन एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर आप साढ़े छह हजार रुपए का 8.33% का कंट्रीब्यूशन करोगे तो आपको Higher Pension नहीं मिलेगा, आपको कम पेंशन मिलेगा। और यहां पे इस बात की जो जानकारी, देखो ये बात सबको पता था कि भाई कितना भी सैलरी हो साढ़े छह हजार का 8.33% EPS में जाएगा। लेकिन यहां पे ये जो सरकार ने ऑप्शन दिया था ना कि आप चाहो तो Higher Pension का भी बेनिफिट ले सकते हो, आप ज्यादा अमाउंट पे भी अपने एम्प्लॉय पेंशन स्कीम में पैसा कंट्रीब्यूशन कर सकते हो। इस बात की जो जानकारी है वो बहुत सारे लोगों को नहीं थी, बहुत सारे लोगों को नहीं पता था कि भाई साढ़े छह हजार का 8.33%। तो धीरे धीरे लोगों को यह जानकारी मिली कि अगर हम अपने हायर सैलरी के ऊपर पेंशन का पैसा कटवाएंगे तो हमें ज्यादा पेंशन मिलेगा। उस टाइम तक बहुत लेट हो चुका था, फिर भी लोग अपने रिटायरमेंट के एज तक आ गए थे, कुछ लोगों का जॉब में कुछ समय बाकी था, लोगों को धीरे धीरे पता चला और लोगों ने मतलब अथॉरिटी को बोला कि यार हमारे एप्लीकेशन को आप एक्सेप्ट कर लो, हम अपने एक्चुअल सैलरी पे पेंशन के अंदर पैसा कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे जो सरकार है, जो भी epfo है, उन्होंने उस एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने ये कहा कि देखो आपके सैलरी, आपका जो हायर सैलरी है ना, उसके ऊपर अगर आपको पेंशन कटवाना था तो उसके लिए हमने एक डेट दिया था कि जब आपका सैलरी साढ़े छह हजार के लिमिट को क्रॉस कर देगा उस टाइम पे आपको एक एप्लीकेशन देना था अपने एम्प्लॉयर के साथ में, और अगर आप एप्लीकेशन देते तो आपको Higher Pension का बेनिफिट मिल सकता था। लेकिन आपका जो सैलरी है वो साढ़े छह हजार तो कब का हो गया, आप हमें अब बता रहे हो, तो अब हम आपको Higher Pension का बेनिफिट नहीं देंगे। उनके इस एप्लीकेशन को जो epfo है उन्होंने रिजेक्ट कर दिया था। अब इन लोगों की लगी वाट कि भाई आपने ठीक है, आपने सिस्टम के अंदर बताया था, लोग बहुत सारे लोग इसका बेनिफिट ले भी रहे थे, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जिनको Higher Pension के बारे में पता नहीं था और बाद में लोग अप्लाई किए तो epfo ने इनके एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया। तो अब इन लोग क्या किए, इन लोग गए Supreme Court के पास में कि भाई Supreme Court देखो हम लोगों को Higher Pension के बारे में कुछ आइडिया नहीं था, बाद में हमें आइडिया लगा, हमने अप्लाई किया, हमारे एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया गया, अब आप क्या कहते हो, आप हमारी कर लो सुनवाई। तो यहाँ पे Supreme Court ने सारे मामले को मद्देनजर रखते हुए ये कहा कि यार डेफिनेटली उस टाइम पे लोगों के पास में ज्यादा अवेयरनेस नहीं, अवेयरनेस नहीं थी, इंटरनेट का उतना ज्यादा क्रेज नहीं था, यूट्यूब नहीं था। तो देखो यहाँ पे उन जो, जो लोग ने Higher Pension के लिए अप्लाई किया था एंड आपने उनके एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया, वो लोग चाहे तो फिर से Higher Pension के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि आप एक ऐसे एम्प्लॉय है, 2014 के पहले के एम्प्लॉय है, आपको पता नहीं था कि भाई हायर अगर मैं अपने ज्यादा सैलरी पे पेंशन कटवाऊंगा तो मुझे ज्यादा पेंशन मिलेगा। आपको बाद में पता चला, आपने epfo को बोला कि भैया हमें एक्चुअल सैलरी पे पैसे कटवाने हैं। EPF ने बोला कि भाई डेट चले गया, आपको हमने डेट दिया था, आपने उस डेट के अंदर अप्लाई नहीं किया। फिर आप गए Supreme Court में, Supreme Court ने कहा कोई बात नहीं, आप वापस से अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए कंडीशन क्या दिया गया था कि भाई साहब आप एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के मेंबर होने चाहिए और यहाँ पे जो आपका सैलरी है वो पांच हजार रुपए है तो साढ़े छह हजार रुपए के ऊपर होना चाहिए। यानी कि देखो 2001 के पहले रूल्स ये था कि अगर आपका सैलरी हर महीने का पांच हजार रुपए है तो उससे कम है तो आपको पीएफ में आना पड़ेगा। फिर 2001 के बाद में रूल्स में ये चेंजेस किया गया कि भाई साहब अगर आपका जो महीने का सैलरी है अगर वो साढ़े छह हजार रुपये या तो उससे कम है तो आपको पीएफ के अंदर कंपलसरी आना पड़ेगा। और 2014 के बारे में रूल्स में ये चेंजेस किया गया कि अगर आपका महीने का सैलरी पंद्रह हजार रुपये है तो उससे कम है तो भी आपको पीएफ यहां पे कटवाना पड़ेगा। तो यहां पे यह बोला गया है कि भाई आप एक ऐसे एम्प्लॉय थे जिनका 2014 वाले जिनका सैलरी पांच हजार रुपया या तो साढ़े छह हजार रुपए के ऊपर था, वही लोग EPF, वही लोग Higher Pension के लिए एलिजिबल होंगे। जिनका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए से कम था वो लोग Higher Pension के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो पहली बात यह कि आपका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए के ऊपर होना चाहिए। दूसरी बात यहां पे यह बोला गया था कि आपने ज्वाइंट ऑप्शन के लिए अप्लाई किया था और यहां पे आपके ज्वाइंट ऑप्शन को जो गवर्नमेंट है, जो भी epfo है, उसने रिजेक्ट कर दिया था। तो तीन कंडीशन को अगर आप फुलफिल करेंगे तो आप Higher Pension के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। यानी कि आप एक ऐसे एम्प्लॉय जिनका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए के ऊपर था। दूसरी बात, आपने अथॉरिटी को बोला कि मुझे Higher Pension का बेनिफिट दो, मुझे नहीं पता था, और आपके जो इस ऑप्शन है उसको जो अथॉरिटी है उसने रिजेक्ट कर दिया था। तो अब आपके पास में समय है कि आप चाहे तो Higher Pension के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब यहां पे ना मैंने एम्प्लॉय को चार कैटेगरी में बांटा है। अब इस चीज को मतलब जो भी मैंने कहानी बताया, अब यहां पे सारा चीज आपको बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। तो यहां पे देखो चार कैटेगरी ऑफ एम्प्लॉय है। पहले एम्प्लॉय वो है, वो ऐसे एम्प्लॉय है जो रिटायर्ड हो चुके हैं before 2014 without exercising the option, यानी कि 2014 के पहले। यानी कि यहां पे देखो आप, ऐसे एम्प्लॉय जो 2014 से पहले रिटायर्ड हो चुके हैं, उनका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए से ज्यादा था, लेकिन उन्होंने Higher Pension के लिए अप्लाई नहीं किया। यानी कि देखो उनको पता नहीं था कि यार ऐसा भी कुछ रूल्स है कि मुझे Higher Pension मिल सकता है, तो उन्होंने Higher Pension के लिए अप्लाई नहीं किया, लेकिन वो रिटायर्ड हो चुके हैं। तो ऐसे एम्प्लॉय जो रिटायर्ड हो चुके हैं जिन्होंने Higher Pension के लिए अप्लाई नहीं किया है, उनको Higher Pension का बेनिफिट नहीं मिलेगा, क्योंकि जब तक वो रिटायर्ड हुए उनको पता ही नहीं दुनिया में क्या चल रहा है। उनको नहीं पता था भाई कि Higher Pension नाम का भी कोई चिड़िया है, अगर हम अप्लाई करेंगे तो मुझे ज्यादा पेंशन मिलेगा। तो अगर आप ऐसे एम्प्लॉय हैं जो 2014 से पहले रिटायर्ड हो चुके हैं और आपने Higher Pension के लिए भी अप्लाई नहीं किया था, आपको नहीं पता था, तब यहां पे आपको Higher Pension का बेनिफिट अभी भी नहीं मिलने वाला है। मैं बार बार चीजों को रिपीट करके बता रहा हूं, मेरे हिसाब से I hope चीजें आपको समझ में आ रही है। दूसरी बात, वो एम्प्लॉय जो 2014 से पहले रिटायर्ड हो चुके हैं और उनके ज्वाइंट ऑप्शन को डिनाई कर दिया अथॉरिटीज ने। मैंने आपको क्या बताया कि यहां पे देखो 2014 के पहले आप एम्प्लॉय थे, आपका सैलरी साढ़े छह हजार रुपए के ऊपर था, आपके पास में दो ऑप्शन था, ड्यूअल ऑप्शन था कि आप चाहो तो आपका साढ़े छह हजार का eight point three three percent या तो जो आपका एक्चुअल सैलरी है उसका eight point three three percent कटवा सकते हैं। लेकिन जो Higher Pension, अगर आप एक्चुअल का एट पॉइंट थ्री थ्री कटवाएंगे तो आपको Higher Pension मिलेगा। लेकिन ये जो Higher Pension वाला ऑप्शन था ना, एक्चुअल का एट पॉइंट थ्री थ्री परसेंट, ये ज्यादा लोगों को पता नहीं था, लोगों को बाद में पता चला, लोगों ने अप्लाई किया, लोगों के एप्लीकेशन को epfo ने रिजेक्ट कर दिया। तो यहाँ पे सिंपली यही कहा गया है कि अगर आप ऐसे एम्प्लॉय हो जो रिटायर्ड हो चुके हो 2014 से पहले और यहाँ पे आपने ज्वाइंट ऑप्शन दिया था कि भाई साहब आपने एप्लीकेशन दिया था कि हमें Higher Pension का बेनिफिट दो ना, हमें नहीं पता था, और आपके इस एप्लीकेशन को जो अथॉरिटीज है उसने रिजेक्ट कर दिया था, तो भले ही अगर आप रिटायर्ड हो चुके हो फिर भी आप Higher Pension के हकदार हो। यहाँ पे आपको 4 महीने का समय दिया गया है कि 3 मार्च 2023 से पहले आप एप्लीकेशन दे सकते हो। इस केसेस में होगा ये कि देखो आपका हो, यहाँ पे सीन क्या हुआ रहेगा कि यहाँ पे देखो आपको एट साढ़े छह हजार का आपने eight point three three percent का कंट्रीब्यूशन किया रहेगा। बाद में आपको पता चला होगा कि यार अगर मैं एक्चुअल सैलरी का, मेरा सैलरी अगर 50,000 है तो अगर मैं उसका eight point three three percent contribution करूंगा तो मुझे ज्यादा पेंशन मिलेगा। तो यहाँ पे हुआ यह होगा कि आपका जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है उसका ज्यादा पैसा एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के अंदर गया होगा और एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर आपका कम कंट्रीब्यूशन हुआ होगा। तो यहाँ पे अब होगा ये कि जब आप रिटायर्ड हुए होंगे तो आपको एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड का बहुत ज्यादा पैसा मिला होगा, लेकिन यहाँ पे आपको पेंशन कम मिल रहा है। तो यहाँ पे आप गवर्नमेंट, अब जो सरकार है उसका रूल्स यहाँ पे कानून ये आया है कि यहाँ पे आपको Higher Pension का बेनिफिट मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे आपने एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के तहत जो ज्यादा पैसा लिया है ना, वो पैसा आपको वापस से एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर डालना होगा। तो यहाँ पे अगर आप एक ऐसे एम्प्लॉय है जो 2014 से पहले रिटायर्ड हुए हैं, आपने ज्वाइंट ऑप्शन के लिए अप्लाई किया था कि मुझे Higher Pension मांगता है, आपके इस एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया गया था, तो यहाँ पे आपके प्रोविडेंट फंड के अंदर जो आपको एक्स्ट्रा पैसा मिला था वो पैसा आपको आपके पेंशन स्कीम में डालना पड़ेगा। और यहाँ पे 3 मार्च 2023 तक का समय है, आप चाहे तो Higher Pension के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिंपली आप epfo के वेबसाइट पर जाकर लॉगिन करेंगे एंड सारा प्रोसेस मैं आपको सिंपली आगे बता भी दूंगा। ये तो हो गए पहले कैटेगरी ऑफ एम्प्लॉय, जो मतलब दो कैटेगरी मैंने डिस्कस कर लिया भाई, ऐसे एम्प्लॉय जो 2014 से पहले रिटायर हो चुके हैं, उन्होंने Higher Pension के लिए अप्लाई नहीं किया था तो उनको Higher Pension का बेनिफिट नहीं मिलेगा। दूसरे वो एम्प्लॉय है जो 2014 से पहले रिटायर्ड हो चुके हैं, उन्होंने Higher Pension के लिए अप्लाई किया था और उनके एप्लीकेशन को जो मतलब अथॉरिटीज है उसने रिजेक्ट कर दिया था, तो उनको Higher Pension का बेनिफिट मिलेगा। अब यहाँ पे ऐसे एम्प्लॉय जो रिटायर्ड हुए हैं आफ्टर 2014, यानी कि आप एक ऐसे एम्प्लॉय थे जो epfo के मेंबर थे बिफोर 2014 और आप जो रिटायर्ड हुए हैं वो हुए हैं आफ्टर 2014, यानी कि 2014 के बाद में आप रिटायर्ड हुए और यहाँ पे आपने ज्वाइंट ऑप्शन के लिए अप्लाई नहीं किया था, तो आपके पास में अभी भी समय है, आपको 4 महीने का समय दिया गया है, 3 मार्च 2023 तक आप चाहे तो Higher Pension के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि आप एक ऐसे एम्प्लॉय है जो 2014 से पहले ही काम कर रहे थे, लेकिन जो आपका रिटायरमेंट हुआ है वो 2014 के बाद में हुआ है, लेकिन आपको पता ही नहीं था कि Higher Pension नाम का भी कोई चिड़िया है और आपको बाद में पता चला। तो यहाँ पे Supreme Court ने कहा है कि भाई ऐसे एम्प्लॉय जो 2014 के बाद में रिटायर्ड हुए हैं और उनका सैलरी अगर साढ़े छह हजार रुपए से ऊपर था तो वो चाहे तो एक्चुअल सैलरी EPF, EPS के अंदर कंट्रीब्यूशन करके Higher Pension का बेनिफिट ले सकते हैं। तो यहाँ पे भी आपके साथ में यही होगा कि आपका जो ज्यादा अमाउंट का कंट्रीब्यूशन, आपको जो प्रोविडेंट फंड का ज्यादा पैसा मिला था ना, वो पैसा आपको रिफंड करना होगा, आपको पेंशन स्कीम में डालना होगा ताकि आपको Higher Pension दिया जा सके। उसके अलावा यहाँ पे एक कैटेगरी और है एम्प्लॉय का, ऐसे एम्प्लॉय जो EPS के मेंबर थे, epfo के मेंबर थे 1 सितंबर 2014 को, और अभी वो रिटायर्ड नहीं हुए, अभी भी वो काम कर रहे हैं, यानी कि आप बहुत पुराने एम्प्लॉय, मान लो कि आप 2010 में ही काम पे लगो हो और अभी तक आपका सैलरी मान लेते हैं साढ़े छह हजार रुपये से ज्यादा ही है और अभी तक आप रिटायर्ड नहीं हुए, अभी भी आप जॉब कर ही रहे हो, तो क्या आप Higher Pension के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर आपने पहले अप्लाई नहीं किया है तो? तो यहाँ पे सिंपली बात बोली गई, यस सर आप अप्लाई कर सकते हैं, आपके पास में भी 3 मार्च 2023 का समय है। लेकिन यहाँ पे आप किस तरीके से अप्लाई करेंगे इसके ऊपर यहाँ पे epfo का कोई भी गाइडलाइन नहीं आया है। यहाँ पे epfo का गाइडलाइन जो है वो एक ही बात पे आया है कि ऐसे एम्प्लॉय जो 2014 के पहले रिटायर्ड हो चुके हैं और उन्होंने एप्लीकेशन दिया था कि मुझे Higher Pension मांगता है, लेकिन उनके इस एप्लीकेशन को epfo की जो अथॉरिटीज है उन्होंने रिजेक्ट कर दिया था, उनको उनके ऊपर बेसिकली epfo का एक गाइडलाइन आ चुका है कि भाई आप किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली उन्होंने यही बोला है कि आपको सिंपली जो भी स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट है वो आपके जो भी आपका epfo का ऑफिस है वहां पे लेके आना है, और यहाँ पे अगर आपका ज्यादा पैसा प्रोविडेंट फंड के अंदर गया है तो वो पैसा आपको वापस से पेंशन फंड में रीडिपॉजिट करना होगा। कितना करना होगा वो सी चारा चाहिए आपको वो बता देंगे। इसके अलावा यहाँ पे आपको कुछ और भी मतलब चीजों का आप चाहिए तो वीडियो को पॉज करके देख लेना, या तो हम मैं बेसिकली कोशिश करूंगा कि जो भी epfo का नोटिफिकेशन है वो भी मैं आपको स्क्रीन के ऊपर शो कर दूंगा या तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो वहां से भी आप देख सकते हैं कि आप किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे यह भी कहा गया है कि अगर आपने ज्वाइंट ऑप्शन के लिए अप्लाई किया तो, तो आपके पास में जो प्रूफ होगा वो प्रूफ होना चाहिए। उसके अलावा यहाँ पे जो आपका सैलरी है वो साढ़े छह हजार रुपये है, तो अगर आप 2001 के पहले काम पे लगे हैं तो पांच हजार रुपये के ऊपर है, उसका भी प्रूफ आपके पास में होना चाहिए। उसके अलावा यहाँ पे यह भी होना चाहिए कि आपने अप्लाई तो किया था लेकिन आपका जो Higher Pension का एप्लीकेशन है उसको जो अथॉरिटीज है उसने रिजेक्ट कर दिया था, इस तरीके का भी जो प्रूफ है वो आपके पास में होना चाहिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट के साथ में आप अप्लाई करेंगे तो आपको Higher Pension का बेनिफिट मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे दो जो इस तरीके के एम्प्लॉय है, ऐसे एम्प्लॉय जो 2014 के बाद में रिटायर्ड हुए हैं और यहाँ पे उनको बोला गया कि आप Higher Pension का बेनिफिट ले सकते हैं, और ऐसे एम्प्लॉय जो अभी रिटायर्ड नहीं हुए लेकिन 2014 से पहले काम कर रहे थे वो लोग किस तरीके से अप्लाई करेंगे उसके ऊपर अभी तक कोई भी मतलब, मतलब डिटेल में कोई भी EPF का कोई गाइडलाइन वगैरह नहीं आया। फ्यूचर में जब भी आएगा तब मैं आपको बता दूंगा। तो मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो गया रहेगा कि कौन से एम्प्लॉय Higher Pension के लिए एलिजिबल है, कौन से एम्प्लॉय नहीं है। तो अगर आपका डाउट क्लियर हो चुका है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। तो ये थी दोस्तों पूरी की पूरी वीडियो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। और अगर आप एक ऐसे एम्प्लॉय जो अभी अभी काम पे लगे हैं तो आपके लिए एम्प्लॉय पेंशन स्कीम का क्या रूल्स है, आपको किस तरीके से पेंशन मिलेगा, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है जिसका मैं आपको ऊपर आई बटन में या तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो वहां से आप उस वीडियो को देख लेना। जय हिंद दोस्तों।